अगर मैं आपसे ये बोलूं कि नारियल तेल में दो चीज़ें मिक्स करके लगाने से स्किन के ड्राइनेस, काले दाग धब्बे, हाइपर pigmentation, स्किन का लूज पड़ना, यहाँ तक कि सांवलेपन से भी छुटकारा मिलता है। ये देखिए मेरा पुराना पिक है और अभी का देखिए, स्किन इतना ये फेयर करता है। मैं रात में ये दो चीज़ें मिक्स करके नारियल तेल में रोज़ लगाती हूँ। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपने स्किन का खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। winter स्टार्ट हो गया है और इस टाइम स्किन का काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब हो गया है, स्किन काफ़ी ज़्यादा खुरदुरी हो रही है, रूखा सूखा सा हो रहा है। तो ऐसे में नारियल तेल को हम किस तरीके से अपने फेस पे लगाएं ताकि इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले। नारियल तेल में बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है, ये नेचुरल मॉइस्चराइज़र होता है, स्किन के ड्राइनेस को ये ख़त्म करता है, साथ में ये फेस पे Glow भी लेकर आता है। नारियल तेल हम यहाँ पे ले रहे हैं आधा स्पून, आप लोग देख सकते हैं winter है, winter में जम जाता है। तो हम यहाँ पे आधा स्पून coconut oil ले रहे हैं, जो कि ये मेरा फेवरेट है और पूरे winter भर रात में मैं इसे ज़रूर लगाती हूँ। पहले मेरा जो कलर था काफ़ी ज़्यादा सांवला था, लेकिन अभी तो आप लोग देखते ही हैं कि कितना ज़्यादा फेयर हो गया है। तो मैं winter में ज़्यादा से ज़्यादा coconut oil अपने स्किन पे लगाना पसंद करती हूँ, जो कि स्किन को काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट एवं मुलायम बना के रखता है। तो इस coconut oil में हमें क्या ऐसे मिक्स करना है ताकि इसका जो रिजल्ट है बेहतरीन मिले और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे स्किन पे फ़ायदेमंद साबित हो। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है coconut oil, यानी कि नारियल का तेल, और इसमें जाएगा पिंच ऑफ ही हल्दी। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण होता है। हल्दी हमारे चेहरे के काले दाग धब्बे को हटाने के साथ साथ ये हमारे चेहरे के रंगत को भी काफ़ी ज़्यादा फेयर करता है और coconut oil के साथ हल्दी काफ़ी अच्छे से जाता है। दोनों मिक्स करके लगाने से काफ़ी सारे स्किन प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकती हैं। तो हल्दी की क्वांटिटी आपको यहाँ पे बहुत कम ही रखना है। अगर आप किचन का ले रही हैं तो और थोड़ा सा लीजिएगा, अदरवाइज अगर आपके पास वाइट टर्मरिक है तो क्वांटिटी ज़्यादा करके ले सकती हैं। अब जैसे कि एज बढ़ने के साथ साथ हमारे फेस पे काफ़ी ज़्यादा झुर्रियाँ दिखने को मिलता है, आँख के आसपास, ओठ के आसपास भी काफ़ी ज़्यादा झुर्रियाँ की प्रॉब्लम होती है। उसको ख़त्म करने के लिए हम यहाँ पे ले रहे हैं शहद, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपको स्किप नहीं करना है शहद, ठीक है। अगर नहीं सूट करता है तो क्वांटिटी कम करके लीजिएगा, नहीं तो फिर अच्छे से एक स्पून भर के आप यहाँ पे शहद लीजिएगा। शहद में काफ़ी ज़्यादा गुण होता है, जो कि खास करके इस winter के मौसम में हमारे स्किन के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा सूट करता है तो एक चम्मच भर के, नहीं सूट करता है तो आधा स्पून से थोड़ा सा कम शहद इसमें ऐड कर दीजिएगा। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम ले रहे हैं, इसको लेकर बहुत सारे लोगों का यह शिकायत होता है कि winter में ये मेरे स्किन को ड्राई कर देता है।
स्किन तो साफ करता है, साथ में स्किन ड्राई भी हो जाती है। तो देखिए डियर, बेसन स्किन को ड्राई नहीं करता है, बस आपका स्किन टाइप क्या है। अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा रूखा सूखा है तो आपको इसमें कुछ ऐसा, मतलब बेसन के साथ कुछ ऐसा मिक्स करके लगाना चाहिए जो स्किन को सॉफ्ट रखे और ड्राइनेस को ख़त्म करे, जिसमें कि coconut oil है या तो आप मलाई बेसन के साथ ये दो चीज़ें मिक्स करके पूरे winter भर लगाया करिए। हम यहाँ पे बेसन एक स्पून भर के ऐड कर रहे हैं। मैं सिर्फ एक बार अपने फेस पे लगाने के लिए तैयार कर रही हूँ, ठीक है। तो बहुत कम बनाइएगा कि एक बार में ख़त्म हो जाए, ज़्यादा बनाकर रखने से क्या फ़ायदा, दोबारा से लगाएंगी तो हो सकता है कि आपके फेस पे काम ना करे। तो बेसन एक स्पून हम इसमें ऐड किए हैं। उसके बाद से यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम लेंगे दोस्तों, रॉ मिल्क यानी कि कच्चा दूध। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है। अगर आप कुछ भी नहीं करना चाहती हैं अपने फेस पे, या तो आपके पास टाइम नहीं है या तो थोड़ा सा आलस करती हैं, वैसे सर्दियों में आलस होता ही है, तो ऐसे में आप सिर्फ कॉटन की सहायता से रोज़ अपने फेस पे कच्चे दूध लगाया करिए। सुबह या शाम जब भी आपके घर में आता हो तो कच्चे दूध लगाया करिए। आपको अलग से कोई फेस पैक, कोई फेशियल कुछ भी कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रॉ मिल्क हमारे स्किन को फेयर करता है। महंगे से महंगे आपने क्रीम लगाया होगा लेकिन उसका असर नहीं दिखा होगा। आप सिर्फ एक हफ्ता अपने फेस पे कच्चा दूध लगा करके देखिए, वो जो महंगा वाला क्रीम है ना वो भी फेल हो जाएगा। कच्चे दूध में बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है। वही दूध अगर हम उबाल देते हैं तो उसका जो पोषक तत्व है वो नष्ट हो जाता है। यहाँ पे जो पाउडर हम ले रहे हैं रेड कलर का, आप लोग देख सकते हैं, मसूर दाल का पाउडर है दोस्तों। यहाँ पे मसूर दाल हम ले रहे हैं जो कि इसका पाउडर बिल्कुल बारीक है। आप घर पे अगर इसका पाउडर तैयार कर रही हैं तो अच्छे से छान लीजिएगा। मार्केट से लेकर आ रही हैं तो तो ऐसे ही फाइन रहता है। मैं घर पे बनाई हूँ लेकिन अच्छे से छान ली हूँ ताकि मोटा वाला जो भाग है अलग हो जाए। यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा ही ऐड करेंगे मसूर दाल का पाउडर, एक बार हमें ज़्यादा नहीं लेना है। मसूर दाल हमारे कलर को फेयर करता है, हमारे स्किन को टाइट करता है, प्लस हमारे फेस पे जो झाइयाँ होती है ना, जैसे कि बहुत सारी महिलाओं के फेस पे प्रेगनेंसी के टाइम काफ़ी ज़्यादा झाइयाँ बन जाती है जो कि ठीक नहीं होती है। तो मसूर दाल में वो पावर है जो आपके पुराने से पुराने झाइयाँ को भी ख़त्म कर देगी। तो यहाँ पे आप मसूर दाल का पाउडर उतना ही ऐड करिएगा जितना ज़रूरत है। हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ले रहे हैं, एक बार हम ज़्यादा इसमें नहीं लेंगे, नहीं तो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा थिक हो जाए, उसके चक्कर में ये जो सलूशन है ना काफ़ी ज़्यादा बन जाएगा। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा। हर कोई ये चाहता है कि वो सबसे सुंदर दिखे। क्या glowing skin पाना कठिन है? उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें अपने फेस पे ऐसा क्या लगाना चाहिए? कुछ लोगों के दिमाग में सवाल चलता है जब वो दूसरे के फेस को देखते हैं ना, तो वो भी सोचते हैं कि काश मेरा भी स्किन ऐसा होता, चमकदार होता, फेस पे दाग ना होता, तो उसके लिए मैं क्या करूँ, वो सामने वाला बंदा क्या लगाता होगा, ये सब सवाल दिमाग में चलता रहता है। तो जो सामने वाला बंदा है वो अपने skincare को अच्छे से फॉलो करता है, बाकी उसका काम रुक जाए लेकिन skincare में कोई भी लापरवाही नहीं करता है, जिसके वजह से उनका स्किन ग्लोइंग एवं चमकदार दिखता है, यंग दिखता है। तो भाई उतना मेहनत तो आपको करना पड़ेगा, थोड़ा मेहनत करेंगी तो वो आपके फेस पे दिखेगा, आपका बहुत सारा पैसा बचेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो पार्लर जाना पसंद करते हैं, हर महीना वो पार्लर जाते हैं, उनको अच्छा लगता है और उनको ऐसा लगता है कि हम अपने उम्र से 10-20 साल तो छोटे ज़रूर दिख रहे हैं। हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है फेशियल कराना, ब्लीच कराना, लेकिन कुछ टाइम के बाद आपका स्किन का क्या हाल होता है वो तो जो लोग कराते होंगे उन्हीं को पता होगा। तो चलिए उस बात को रखते हैं साइड में। अब इसमें हम और क्या मिक्स करेंगे, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अब हम कुछ भी नहीं लेंगे, ये अपने आप में काफ़ी है और बहुत ही पावरफुल ये जो रेमेडी है ना बन के तैयार हुआ है। आपके फेस के सारे स्किन प्रॉब्लम को ऐसे चुटकियों में दूर करेगा। आपको यकीन नहीं हो रहा होगा, लगा करके देख लीजिएगा। फर्स्ट यूज में आपका स्किन जो है ना एक शेड लाइट भी होगा, प्लस जो दाग धब्बे हैं वो काफ़ी हद तक लाइट होंगे और स्किन आपका जो खुरदुरा हो गया है ना मेकअप करने से वो सॉफ्ट भी होगा। स्किन पे बड़े ही प्यारा सा Glow आएगा इसे लगाने के बाद। तो अभी मैं अपने हाथ पे लगा करके आप लोग को दिखा रही हूँ। winter में हाथ पैर भी, भी काफ़ी winter में हाथ और पैर भी काफ़ी ज़्यादा काला पड़ जाता है, जो कि हर किसी के साथ ये समस्या होता है। तो मैं अपने हाथ पे ही लगा करके दिखा रही हूँ। तुरंत अभी मैं क्लीन करके दिखाऊंगी इसका जो रिजल्ट है कितना खूबसूरत आता है। तो बने रहिएगा। आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए। आधा अधूरा ज्ञान किसी के लिए अच्छा नहीं होता है, तो अगर आप थोड़ा थोड़ा स्किप कर करके देखती हैं वीडियो को, पूरी जानकारी नहीं लेती हैं, तो फिर आपका सारा मेहनत बेकार होगा अगर आप इस रेमेडी को लगाने के लिए सोच रही हैं तो। तो पूरी जानकारी लिया करिए आप सब। सर्दियों के मौसम में जो हवाएं चलती हैं ना, ये हमारी स्किन को काफ़ी ज़्यादा रूखा सूखा सा कर देता है। चाहे हम कितनी भी मॉइस्चराइज़र लगा लें, कुछ भी लगा लें, लेकिन एक आध घंटा के बाद स्किन हमारा जैसे लगता है कि नमी ही नहीं है। स्किन अजीब सा ड्राई हो जाता है, ओठ फटने लगता है, दोनों गाल पे पपड़ी सी निकलने लगती है, मतलब अजीब सा स्किन हो जाता है।
तो अगर आपके पास टाइम है तो इसे आप रोज़ लगाइए। ये जो पैक है ना, अपने हाथ पैर पे, पूरे फेस पे, नेक पे बना लीजिए थोड़ा सा ज़्यादा, कोई ज़्यादा इसमें आपको तामझाम नहीं करना है, थोड़ा ज़्यादा बना लीजिए और साबुन के जगह पे, फेस वॉश के जगह पे आप इसे लगाकर मसाज करिए दो तीन मिनट, उसके बाद से पानी से धुल लीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, आपको अलग से मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सच में हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ, दिल से आप इसे ट्राई करिएगा, एक बार में रिजल्ट आपको मिलेगा और आप बहुत ज़्यादा खुश भी हो जाएंगी। मेरा ये फेवरेट है और मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसे लगाती हूँ। रोज़ नहीं लगा पाती हूँ, लेकिन हफ्ते में तीन चार बार तो हो ही जाता है। साबुन के जगह पर मैं इसका यूज करती हूँ। ये चेहरे के अनचाहे बाल को भी काफ़ी हद तक क्लीन करता है। जब आप इस तरीके से मसाज करेंगी ना तो स्किन पे जो बारीक रोआ होगा वो भी टूट के निकलेगा। इस वीडियो के लिए काफ़ी सारा कमेंट आया था कि दीदी आप कोई अच्छी सी रेमेडी शेयर करिए, स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहा है। मैं इस टाइप का वीडियो नहीं शेयर करती हूँ, लेकिन आप लोग का बहुत सारा कमेंट आ रहा था तो मैं सोची हूँ कि जो मैं लगाती हूँ वही क्यों ना शेयर किया जाए। बेसन बहुत पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है, बेसन पुराना इंग्रेडिएंट है और बेसन में खास करके coconut oil मिक्स कर लेती हैं, थोड़ा सा शहद, थोड़ा सा हल्दी। बाकी अगर आपके पास मसूर दाल का पाउडर नहीं है तो चावल का आटा ले लीजिएगा, चावल का आटा भी काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए इस तरीके से जैसे जैसे मैं मसाज कर रही हूँ, स्किन का जो मैल है ना वो निकलता जा रहा है। ये जो सोल्यूशन हम लगाए थे देखिए कितना ज़्यादा डार्क पड़ गया है, क्योंकि स्किन का जो मैल है सारा साफ हो गया। और अभी मैं हाथ को धुल करके आप लोग को दिखाऊंगी कि क्या इसका जो रिजल्ट है आया है, तो बने रहिएगा। ये देखिए दोस्तों, क्या ही मैं बोलूं, आप लोग के सामने है। ऐसे मैं उंगली से छू रही हूँ ना, स्किन इतना सॉफ्ट लग रहा है, इतना जैसे लग रहा है कि मक्खन है। आप जब लगाएंगी तो सामने से आपको दिखेगा, जैसे लग रहा है कि मैं बार बार इसे छूं। देखिए कितना ज़्यादा, अगर आप इसे कंटिन्यू सिर्फ एक हफ्ता कर लेती हैं तो आपका कलर दो शेड ज़रूर फेयर होगा। ऐसा नहीं मैं कह रही हूँ कि अगर आपका कलर बहुत ज़्यादा सांवला है तो आप गोरे हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। हाँ, स्किन से डेड सेल्स मैल क्लीन होता है, प्लस हमारा स्किन भी थोड़ा ज़रूर फेयर होता ही होता है। तो आप इसे ट्राई करिएगा, जैसा भी रिजल्ट मिलता है अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।